Good evening dear twelfth class students. आज हम आपके साथ नई यूनिट के साथ उपस्थित हैं। आज की हम इस ऑनलाइन क्लास में unit number nine that mean the coordination compound, जो कि केमिस्ट्री के फर्स्ट पार्ट का लास्ट लेसन है, उसको आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो देखिए, अभी हम लोगों ने जो पिछली यूनिट थी the transition element that mean the D and F block element पर डिस्कशन किया था। आज हमारा जो क्लास है वो Co-Ordination Compound है और Co-Ordination Compound के इस पार्ट में आज हम कुछ इसके इम्पोर्टेंट इंट्रोडक्शन टर्म पढ़ेंगे। इसके साथ साथ Werner's Theory पर डिस्कशन की जाएगी। ठीक है, Werner's Theory पर डिस्कशन किया जाएगा। तो माँ पीताम्बरा की कृपा से मैं ये चाहूँगा कि आप लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे और हमारे देश के सभी नागरिकों ने भारत सरकार के साथ कोविड नाइन्टीन जैसी विकट समस्या का डटकर मुकाबला किया और इसी के लिए भारतीयों की अपनी एक पहचान है। माँ पीताम्बरा से पुनः एक बार प्रार्थना करता हूँ कि आप सभी लोग सुखद, स्वस्थ, आनंदमयी जीवन यापन कर रहे होंगे और ज़रूर ही कठिन परिश्रम आपका ध्येय होगा, क्योंकि मुश्किलों में ही हमें निकल के अपने आप को सिद्ध करना होता है। तो उम्मीद है कि आप समय का सदुपयोग कर रहे होंगे और अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे। तो आज की इस क्लास में बात की जाए आउटलाइन को लेकर के, तो हम इसमें इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, Werner's Theory पर डिस्कशन करेंगे, difference between double salt and complex salt इस पर डिस्कशन किया जाएगा और कुछ इंपॉर्टेंट टर्म हैं उनकी डेफिनेशन जानेंगे, जैसे कि कोऑर्डिनेशन एंटिटी क्या होती है, सेंट्रल एटम और आयन किसे कहते हैं, लिगेंड्स क्या हैं, कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन क्या है, oxidation number of central atom क्या होती है, कैसे कैलकुलेट की जाती है। तो हम सबसे पहले चलेंगे इंट्रोडक्शन पार्ट पर। सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअल में कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते क्या हैं, क्या है कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या है, कहाँ हमारी डे टू डे लाइफ में ये इन्वॉल्व होते हैं, कहाँ हमारे लिए यूटिलाइज होते हैं और कैसे पहचानेंगे कि आप ये कंपाउंड जो हैं वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैं। तो जैसा कि इसमें कहा गया, in complex compound the metal atom are bound to a number of anions और न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स। एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में जो मेटल आयन है, जिसको हम सेंट्रल मेटल एटम या आयन कहते हैं, वो कुछ एक डेफिनेट नंबर में, फिक्स नंबर में एनायन या न्यूट्रल स्पीसीज, न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स के साथ बॉन्डेड रहता है। अभी हम थोड़ा थोड़ी बात बता रहे हैं आपको, फिर हम सब समझाएंगे क्या चीज़ है। दूसरा टर्म कहा गया, the chemistry of coordination compound is an important and challenging area of modern inorganic chemistry. तो अपना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, इंपॉर्टेंट और चैलेंजिंग एरिया है और मॉडर्न इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। बहुत कुछ इसमें नया है जानने के लिए, बहुत कुछ चैलेंजिंग है। New concept of chemical bonding and molecular structure have provided insights into the functioning of vital components of biological system. मतलब अगर हम इसी बात को आपके सामने दोहराएं तो देखिए, आप जानते हो हम लिविंग जो पर्सन्स हैं उनके लिए अगर हम अपने, अपनी ही बात करें, ह्यूमन बीइंग की बात करें, तो हीमोग्लोबिन जो होता है एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, you know very well, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये बहुत ही मतलब ऐसी चीज़ है जिनके, जिसके बिना शायद लाइफ पॉसिबल नहीं होती। तो अगर हम, हम कॉम्प्लेक्स या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की इंपॉर्टेंस को आपको बताना चाहें तो अब आप जान लीजिए कि जो हीमोग्लोबिन है वो एक आयरन का एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। इसी के साथ साथ अगर हम प्लांट्स को लेकर बात करें तो हमारा जो क्लोरोफिल होता है वो एक कोबाल्ट का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। आ, नहीं, सो, सॉरी, थोड़ा सा कंफ्यूज हुए। आ, जो हमारा, आपका जो हीमोग्लोबिन है वो आयरन का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है और, आ, और अगर आपसे बात की जाए तो जो आपकी, आ, आ, मेडिसिन्स होती हैं, आ, मतलब जो कैंसर थेरेपी में इस्तेमाल की जाने वाली जो ड्रग होती है वो को, कोबाल्ट के कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं। हमारी बॉडी में टॉक्सिसिटी को रिमूव करने के लिए ईडीटीए के कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल किया जाता है।
और जो क्लोरोफिल है वो मैग्नीशियम का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। मैग्नीशियम एमजी, मैग्नीशियम का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है हमारा क्लोरोफिल, ठीक है। तो अभी अगली बात जो इसमें की जा रही वो है कि it has great application in the field of metallurgical process, industrial catalyst, analytical reagents, electroplating, textile dyeing, medicinal chemistry, complex biomolecules like chlorophyll etcetera. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं कॉम्प्लेक्स कंपाउंड और Co-Ordination Compound हमारी डे टू डे लाइफ में भी, वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जो जिसमें कि अपनी दखल अंदाजी रखते हैं। बात की जाए Werner's Theory को लेकर तो देखिए, अब आप क्यों पढ़नी पड़ रही है Werner's Theory, तो देखिए वैसे तो अगर मैं कहूँ तो शायद थोड़ा सा डेफिनेशन अगर हमें इन सब चीज़ों की आती होती तो बेटर होता, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिलेबस बात की जाए तो हमें पहले इसमें Werner's Theory पर डिस्कशन करना है। प्रयास करते हैं आपको ये क्लियर करने का। तो देखिए क्या लिखा गया है कि Alfred Werner the father of the structure of Co-Ordination Complexes. हाँ, तो ये बात सही है कि जो वर्नर हैं इन्होंने जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैं, Co-Ordination Compound हैं, इनके स्ट्रक्चर्स को डिटरमाइन करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा किया, इसलिए इनको हम कहते हैं Co-Ordination Complexes के स्ट्रक्चर को के लिए, मतलब ये मान लो कि ये उनके जनक हैं। The Nobel Prize in Chemistry 1913 in recognition of his work on the linkage of atom in molecules by which he has, he has thrown new light or on earlier investigations and opened up new field of research in especially in inorganic chemistry. तो ये तो इनका थोड़ा सा लाइफ के बारे में बताया जा रहा है कि इन्होंने, इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और स्पेशली कॉम्प्लेक्सेस कंपाउंड को लेकर के इन्होंने बहुत कुछ हमें दिया। Werner's Theory की बात की जाए तो अब ज़रा ध्यान से सुनिएगा, है ना, थोड़ा कॉन्सेप्ट नया है आपके लिए, आप फर्स्ट टाइम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के बारे में जानने जा रहे हैं। हाँ, ये सही है कि इससे पिछली वाली यूनिट में हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था, why the transition element और the D block element form complex compound.
क्यों ट्रांजिशन एलिमेंट और डी ब्लॉक के जो एलिमेंट हैं वो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं, ये हमने ज़रूर पढ़ा था, ठीक है। तो हम वो भी अच्छे से अब जान पाएंगे कि एक्चुअल में क्यों हमारे जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैं वो ट्रांजिशन एलिमेंट से ही बनते हैं। फिलहाल अभी वर्नर साहब ने जो कहा उसकी, उनकी बात को अगर हम दोहराएं तो उन्होंने ये कहा कि every metal show two type of linkage, that mean the complex compound in which the two types of valency are present, valency are form. तो देखिए इन्होंने ये कहा कि जो कॉम्प्लेक्सेस हैं उसमें दो तरीके की वैलेंसी होती है, जिसे एक प्राइमरी वैलेंसी और दूसरी एक सेकेंडरी वैलेंसी कहा जाता है। That mean complexes compound में जो सेंट्रल मेटल एटम, जैसे यही बात की जाए, कोई भी अभी हम पढ़ेंगे तो उसमें जो सेंट्रल मेटल एटम या आयन होता है उसमें दो तरीके की वैलेंसी होती है, जिन्हें प्राइमरी वैलेंसी और सेकेंडरी वैलेंसी कहा जाता है। Primary valency and secondary valency कहा जाता है। तो दो तरीके की वैलेंसी पाई जाती है according to Werner theory. Every metal shows two type of linkage, that mean the valency, the, uh, the valency are known as the primary valency as well as the secondary valency. तो दो तरीके की वैलेंसी हो गई वर्नर थ्योरी के अकॉर्डिंग। अब जरा हम इसको जानने की कोशिश करें कि ये बताना क्या चाह रहे हैं इस स्ट्रक्चर के द्वारा हमें। सो देखिए इन्होंने क्या कहा, एक तो होती है, देखो अभी अगर हम यही बताएं तो ये जो डॉट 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 से आपको बताई जा रही है ये इंडिकेट कर रही है प्राइमरी लिंकेज, प्राइमरी वैलेंसी को, और मतलब डैश वेज के द्वारा, और जो सॉलिड लाइन है उसके द्वारा बताई जा रही है वो है सेकेंडरी लिंकेज। अब हम आपको अपने अंदाज में इसको बताने का प्रयास करें तो याद रखिए किसी भी कॉम्प्लेक्स में, ध्यान से सुनना, now the primary valency of the complex compound represent the oxidation number of central metal atom और आयन। जो ध्यान से सुनते जाइएगा आप, है ना, कि जो प्राइमरी वैलेंसी है वो किसी भी कॉम्प्लेक्स में सेंट्रल मेटल एटम या आयन के जो ऑक्सीडेशन नंबर होती है उसको रिप्रेजेंट करती है। जैसे हम लोग कह देते हैं F E di positive, F E tri positive, है ना, cobalt di positive, tri positive, कुछ भी, कॉपर पॉजिटिव, डाई पॉजिटिव। तो जो हमारा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं उसमें जो सेंट्रल मेटल एटम आयन जो भी रहते हैं, अच्छा सर आप बार बार ये क्यों कह रहे हैं सेंट्रल मेटल एटम और आयन? तो देखिए कि जब उसकी ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होगी तो वो सेंट्रल मेटल एटम की तरह बिहेव करेगा, सेंट्रल मेटल एटम कहा जाएगा। और जब उसकी बैलेंसी, जब उसकी oxidation number plus one, plus two, plus three कुछ भी होगी, because metal है तो पॉजिटिव ही आना है, तो उस कंडीशन में उसको सेंट्रल मेटल आयन कहा जाएगा। अब हमने आपसे कहा भी हमारी डेफिनेशन आएगी हम सब डिस्कशन करेंगे उस पर। तो अभी अगर हम आपको शॉर्ट में बताने की कोशिश करें तो किसी भी कॉम्प्लेक्स की जो प्राइमरी वैलेंसी है वो सेंट्रल मेटल एटम या आयन की ऑक्सीडेशन नंबर को रिप्रेजेंट करती है, और जो सेकेंडरी वैलेंसी है वो उसके कोऑर्डिनेशन नंबर को रिप्रेजेंट करती है। अब आपके लिए एक प्रश्न है भी नया, हम पढ़ेंगे वैसे कि सर ये कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है। ऑक्सीडेशन नंबर तो हम जानते हैं कि कॉपर है, जैसे सपोज that इसमें कोबाल्ट है तो डाई पॉजिटिव है कि ट्राई पॉजिटिव है, जो भी है वो उसकी प्राइमरी वैलेंसी है। और जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है वो हमने आपसे क्या कहा कि किसी भी कॉम्प्लेक्स में सेंट्रल मेटल एटम या आयन की जो सेकेंडरी वैलेंसी है वो उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर को रिप्रेजेंट करती है। अब प्रश्न यहाँ ये उठता है कि कोऑर्डिनेशन नंबर क्या चीज़ है। तो देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है कि किसी भी कॉम्प्लेक्स के फॉर्मेशन में सेंट्रल मेटल एटम या आयन के साथ जितने मोनोडेंटेट लिगेंड जुड़े हुए होते हैं, अब देखिए टर्म पे टर्म आता जा रहा है, जितने मोनोडेंटेट लिगेंड जुड़े होते हैं। अब दो शब्द आपके लिए नए आ रहे हैं यहाँ, लिगेंड क्या है और सर ये मोनोडेंटेट क्या है। तो लिगेंड्स क्या होते हैं? Those species, it may be the cation और एनायन और neutral species, donate the pair of electrons are known as the ligand. ऐसे कैटायन, एनायन या न्यूट्रल स्पीसीज, अब देखो हो सकते हैं कोई भी ऐसे कैटायन या एनायन या न्यूट्रल स्पीसीज जिनके पास डोनेट करने के लिए at least one lone pair of electron होता है, उनको बोलते हैं हम लोग लिगेंड। और जो एक इलेक्ट्रॉन का पेयर डोनेट करते हैं उन्हें मोनोडेंटेट लिगेंड कहा जाता है, और जो दो इलेक्ट्रॉन डोनेट, दो इलेक्ट्रॉन के पेयर डोनेट करते हैं उन्हें बाइडेंटेट कहा जाता है, ट्राइडेंटेट कहा जाता है, पॉलीडेंटेट कहा जाता है, अलग-अलग तरीके से, है ना। तो इस तरीके से जो हमारा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हुए, तो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में अगर हमने बात की आपसे तो दो तरीके की वैलेंसी हो गई, एक प्राइमरी वैलेंसी और दूसरी सेकेंडरी वैलेंसी। प्राइमरी वैलेंसी जो है वो सेंट्रल मेटल एटम आयन के ऑक्सीडेशन नंबर को रिप्रेजेंट करती है, और जो सेकेंडरी वैलेंसी है वो उसके कोऑर्डिनेशन नंबर को रिप्रेजेंट करती है। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है? किसी भी कॉम्प्लेक्स में सेंट्रल मेटल एटम आयन के साथ जितने मोनोडेंटेट लिगेंड जुड़े हुए होते हैं वो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाता है। फिर प्रश्न आया लिगेंड किसे कहते हैं सर, तो हमने कहा ऐसी स्पीसीज जो इलेक्ट्रॉन का पेयर डोनेट करते हैं, that mean Lewis base, we know that on the basis of Lewis acid base theory. तो लुईस बेस जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने वाले होते हैं, तो लुईस बेस जो है उन्हीं को लिगेंड कहा जाता है। चलो अब इसके बाद प्रश्न आया था मोनोडेंटेट किसे कहते हैं, तो हमने जैसा आपसे कहा कि ऐसे लिगेंड, क्योंकि लिगेंड एक से ज़्यादा एक से ज़्यादा भी इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मोनोडेंटेट की बात की जाए तो जो एक इलेक्ट्रॉन का पेयर डोनेट करते हैं उन्हें मोनोडेंटेट लिगेंड कहा जाता है।
ठीक है, अभी हमने आपको ये बताया, अभी हम इसको थोड़ा सा अभी डिस्कशन करेंगे, लेकिन अगर हम यहाँ बताने का प्रयास करें तो एक्चुअल में जैसे हमने आपसे कहा कि जो प्राइमरी बैलेंसी है, चलिए अभी हम बैलेंसी पे डिस्कशन कर रहे हैं, हम इसको आपसे अभी आगे शेयर करेंगे। ठीक है, तो अभी देखिएगा इसके बाद अब क्या कहा इन्होंने, Werner's Theory के पोस्टुलेट्स पे आएंगे। The primary linkage are ionizable which can be satisfied by anion. जैसे हमने आपसे कहा कि जो प्राइमरी वैलेंसी है वो सेंट्रल मेटल एटम आयन की ऑक्सीडेशन नंबर है, that mean plus two plus three कुछ भी हो सकती है, प्लस फोर जो भी हो। तो जब वो पॉजिटिव होगी तो वो किसके द्वारा सेटिस्फाइड होगी, किसके द्वारा सेटिस्फाइड होगी, सेटिस्फाइड बाय एनायंस। तो अगर हम, चलिए हम फिर से इसी बात को दोहराते हैं, ध्यान से सुनिएगा। Werner theory, the primary linkage और प्राइमरी वैलेंसी, लिंकेज का हो या प्राइमरी वैलेंसी का हो, तो the primary linkage are ionizable which can be satisfied by anions. मतलब अगर एनायन से सेटिस्फाइड हो रही है, इसका मतलब वो कैसी चार्ज वाली होगी प्राइमरी वैलेंसी, ऑब्वियसली पॉजिटिव होगी, तभी तो वो anion that mean negative ion के द्वारा सेटिस्फाइड हो रही है। तो हमने आपसे अभी कहा था ना, प्राइमरी वैलेंसी वो उसकी ऑक्सीडेशन नंबर है, और मेटल अगर है तो जो उसकी ऑक्सीडेशन नंबर है वो ऑलवेज क्या होगी, पॉजिटिव होगी। अच्छा, अब हम इसी चीज़ को आपको अगर पिछले डायग्राम में लेके जाएं, अब आप जरा अब समझ पाओगे शायद कि देखिए प्राइमरी वैलेंसी थी तो ये Cl दिख रहा है ना आपको, Cl chloride ion, Cl negative, ये लिगेंड है। जो Cl negative दिख रहे हैं, Cl negative ligand होता है। तो देखो इसके द्वारा ये जो सेटिस्फाइड हो रहा है, क्योंकि कोबाल्ट मेटल है, इस पर पॉजिटिव चार्ज होगा, वो उसकी प्राइमरी वैलेंसी है जो उसकी ऑक्सीडेशन नंबर होती है। तो ये किसके द्वारा सेटिस्फाइड होगा, नेगेटिव आयन, नेगेटिव लिगेंड है, उनके द्वारा सेटिस्फाइड होगा, है ना। तो प्राइमरी लिंकेज जो है एक दो तीन जो दिख रहे थे आपको, दूसरा है और ये तीसरा है। तो इस तरीके से प्राइमरी वैलेंसी जो है वो एनायंस के द्वारा सेटिस्फाइड होती है, क्योंकि बार बार दोहरा रहा है primary valency central metal atom की ऑक्सीडेशन नंबर है। सेकंड पॉइंट क्या कहा गया, it is equal to the, देखिए आ गया, it is equal to the oxidation state of the metal ion और एटम। ये किसके बराबर है, मेटल आयन या एटम का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसके बराबर होती है। ओके, नेक्स्ट क्या आ गया, the secondary linkage और secondary valency are non ionizable, क्योंकि हमने आपसे क्या कहा, सेकेंडरी वैलेंसी उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर है। कोऑर्डिनेशन नंबर that mean किसी भी कॉम्प्लेक्स में मेटल एटम या आयन के साथ जितने मोनोडेंटेड लिगेंड जुड़े हैं, जुड़े हैं, संख्या है उसकी, तीन जुड़े, चार जुड़े, पांच जुड़े, छह जुड़े, एटसेट्रा।
तो ये इस, ये क्या है, नॉन आयोनाइजेबल है, आयोनिक का कोई मैटर नहीं, which can be satisfied by both neutral molecules and anions also. तो भाई किसी से भी सेटिस्फाइड हो सकती है, क्योंकि लिगेंड तो हमारे नेगेटिवली चार्ज्ड भी होते हैं, न्यूट्रल भी होते हैं, और अगर आपसे कहा जाए तो पॉजिटिव चार्ज भी होते हैं, लेकिन बहुत रेयर होते हैं, उनसे बनने वाले कॉम्प्लेक्स ज़्यादा स्टेबल नहीं होते, है ना। उसके पीछे रीजन अगर हम कहें तो ये रहेगा कि चूंकि मेटल आयन पे और, और, और ऑलवेज पॉजिटिव चार्ज रहता ही है, और अगर हमारे पॉजिटिव चार्ज लिगेंड भी रहेंगे तो उनमें फिर क्या होगा, उतना मतलब उनमें ये मान लें अगर हम तो रिपल्सन होगा, सीधी सी बात है, इसलिए वो स्टेबल कॉम्प्लेक्सेस का फॉर्मेशन नहीं करेंगे। The secondary linkage are non-ionizable which can be satisfied by both neutral molecules and anions. Secondary linkage, अगला सुनिए, secondary linkage is equal to the, देखिए आ गया ना, coordination number of the central metal atom और आयन। जो सेकेंडरी वैलेंसी है वो कोऑर्डिनेशन नंबर के इक्वल होती है। कोऑर्डिनेशन नंबर हमने आपको कहानी सुना दी, पूरा भी डेफिनेशन भी बाद में आएगी। तो ये Werner's Theory के पॉस्टुलेट्स हैं। तो अगर हम इसी डायग्राम में फिर से जाएं तो यहाँ पर जो एन एच थ्री जुड़े हुए हैं, जो आपको एन एच थ्री दिख रहा है, इसमें देखिए कोबाल्ट के साथ में तीन तो सी एल हैं और छः एन एच थ्री हैं। तो इसमें जो सिक्स एन एच थ्री हैं वो इसमें लिगेंड हैं, और जो हमारे लिगेंड हैं वो यहाँ पर सेकेंडरी वैलेंसी को सेटिस्फाइड कर रहे हैं, छः लिगेंड जुड़े हुए हैं, और सी एल थ्री जो है वो प्राइमरी वैलेंसी को सेटिस्फाइड कर रहे हैं। ओके, इसके बाद फिर Werner's Theory पर आते हैं, मतलब वहीं कंटिन्यू है। The ions और molecule which satisfied the secondary linkage have a special arrangement. Okay, इन्होंने ये कहा कि जो सेकेंडरी वैलेंसी को सेटिस्फाइड करते हैं, that mean जो लिगेंड जुड़े हुए रहते हैं उनका एक स्पेशल अरेंजमेंट होता है कि अगर किसी में सेंट्रल मेटल एटम आयन के साथ में चार लिगेंड है तो special arrangement it may be tetrahedral और स्क्वायर प्लेनर। और अगर सेकेंडरी वैलेंसी that mean अगर सिक्स लिगेंड जुड़े हुए हैं तो फिर उसका जो शेप है वो स्पेशल अरेंजमेंट है वो कैसा हो जाएगा हमारा, स्पेशल जो अरेंजमेंट होगा वो हो जाएगा हमारा ऑक्टाहेड्रल। ठीक है, तो इन्होंने क्या कहा, एक बार फिर से गौर फरमाएं, क्या है कि the ions और molecule which satisfied the secondary linkage have a special arrangement corresponding to the different coordination number. अलग अलग, जैसे हमने आपसे कहा कि अगर दो है तो लीनियर हो जाएगा, तीन है तो ट्रायंगुलर हो जाएगा, चार है तो टेट्राहेड्रल है, स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा, छः है तो ऑक्टाहेड्रल हो जाएगा, एटसेट्रा एटसेट्रा।
फिर क्या कहा गया इसमें? But ions which satisfied primary linkage are non directional लेकिन जो प्राइमरी वैलेंसी, क्योंकि वो तो सिर्फ पॉजिटिव चार्ज मेटल आयन पर रहता है और उसको सेटिस्फाइड करने के लिए नेगेटिवली चार्ज्ड आयंस आ जाते हैं, ठीक है, तो नेगेटिवली चार्ज आ जाते हैं तो उनका कोई स्पेशल अरेंजमेंट नहीं होता। बट फिर से पढ़ना, but, but ions which satisfied primary linkage are non directional and hence do not show isomerism. ठीक है, तो ये ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस हो गया। एक हमने एग्जाम्पल अगर लिया हुआ है तो ये ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स हो गया, जिसमें कि आप देख रहे हैं सेंट्रल मेटल एटम आयन जो है वो कोबाल्ट है। यहाँ पर जो सिक्स एन एच थ्री है वो किसका काम कर रहे हैं, लिगेंड का काम कर रहे हैं। उसने ऑलरेडी लिख रखा है, आप देख लीजिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, सेकेंडरी लिंकेज। ठीक है, और ये ऑक्टाहेड्रल शेप हो गया। तो आज के लिए इतना ही। आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा, आप मेहनत करिए, do hard work, है ना, तो सक्सेस ज़रूर मिलेगी आपको। और N C E R T book ज़रूर पढ़ते रहिए और क्लास को पूरी तरीके से देखिए, ये आपके भले के लिए है। धन्यवाद।